Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब मैं बस यहाँ पे डिस्कस करने वाले कि सर यह क्या टाटा स्टील का मर्जर यहाँ पे पॉजिटिव रह सकता है। हालांकि ये स्टॉक क्रैश किए मार्केट की क्रैश की वजह से, लेकिन एक क्वेश्चन तो जरूर आता है ना कि सर क्या ये सभी स्टॉक को लेना चाहिए, क्या ये स्टॉक सभी रॉकेट बन सकते हैं, क्या मुझे अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं। तो मैं बस ये सभी पॉइंट डिस्कस करूंगा, वीडियो फोकस करना, और अगर वीडियो पसंद आए ठीक है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक जरूर कर देना, ठीक है। चलिए यहाँ पे पॉइंट पे आ जाते, इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। देखो मैं आपको वन शॉट में आंसर बताना चाहूंगा, ठीक है। वन शॉट में आंसर ये हो जाता है कि ये जो मर्जर है डेफिनेटली पॉजिटिव है, वन थाउजेंड परसेंट पॉजिटिव है, ठीक है। लेकिन किसके लिए? तो कि टाटा स्टील के लिए, ठीक है। क्यों सर ऐसा क्यों? क्योंकि कंपनी की बैलेंस शीट यहां पे बहुत स्ट्रांग हो सकती है, इनका फ्यूचर ग्रोथ पॉजिटिव रह सकता है और ये कंपनी का और बड़ा नाम हो सकता है, ठीक है। जे-, जिस तरह से टाटा स्टील के प्लान्स है, जिस तरह के फ्यूचर ग्रोथ प्रेडिक्ट की जा रहा है, वो मैंने पूरी रिपोर्ट पढ़ी है, उसी की वजह से काफी हाई चांसेस है कि ये स्टॉक बहुत बड़े रिटर्न देके जा सकता है, लेकिन, लेकिन फॉर द लॉन्ग टर्म, ठीक है। ये बातें क्लियर हो गई। ओके, सेकंड पॉइंट हो जाता है, तो सर क्या ये सभी जो सब कंपनीज है इसके लिए क्या नेगेटिव है, और अगर नेगेटिव है तो कितने फॉल कर सकते हैं, मुझे कोई लेवल पे लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो देखो सबसे पहला पॉइंट हो जाता है, मैं आपको पॉइंट पे बताता हूँ, ठीक है। टाटा स्टील यहाँ पे मर्ज होने वाली है, ठीक है। बहुत सारी इनकी जो सब्सिडरीज है उसको ये मर्ज करती हुई दिखाई दे सकती है, एब्जॉर्ब करती हुई दिखाई दे सकती है। I am sure आप लोगों ने ये सभी न्यूज सुन ली होगी, ठीक है। सर रेशियो क्या है मर्जिंग का? तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि टाटा स्टील के जो यहाँ पे शेयर्स होंगे, ठीक है, आप ये समझो कि मान लो टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट्स आपके पास है, ठीक है, उसके दस शेयर्स आपके पास है, तो आपको टाटा स्टील का कितने मिलेंगे? सिक्सटी सेवन मिलेंगे, ठीक है। जैसे कि मैं आपको यहां पे बताना चाहूंगा, सबसे पहला कौन सा स्टॉक है? तो कि टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट, ठीक है। मान लो आपके पास ये कंपनी के दस शेयर है, ठीक है, तो दस शेयर की जगह आपको कौन से शेयर मिलेंगे? टाटा स्टील के मिलेंगे। कितने मिलेंगे? तो कि सिक्सटी सेवन। ऐसे ही अगर आपके पास टिन प्लेट के यहाँ पे टेन शेयर्स होंगे तो आपको टाटा स्टील के थर्टी थ्री शेयर्स मिलेंगे। वैसे ही tata metaliks के यहाँ पे दस शेयर होंगे तो सेवेंटी नाइन शेयर्स मिलेंगे टाटा स्टील के, और टीआरएफ में यहाँ पे सेवनटीन शेयर्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये एक यहाँ पे स्वैप रेशियो प्रपोज किया जा रहा है। अब मैं बस आप बात फोकस करना कि ये जो यहाँ पे है वो मर्जर अभी अनाउंस किया है, ठीक है, सेबी की अप्रूवल होती है, वो सभी अप्रूवल्स बाकी है, कौन से लेवल पे होगा वो अप्रूवल बताया नहीं है, ठीक है। देखो ये पूरा एक स्वैप रेशियो है, ठीक है ना। आप ये मोटा मोटा समझो कि ये सभी स्टॉक की जो प्राइस है वो कनेक्ट हो चुके हैं एक दूसरे से, ठीक है। प्राइस फिक्स नहीं की गई है, ध्यान से सुनना, प्राइस फिक्स नहीं की गई है, सिर्फ स्वैप रेशियो फिक्स किया गया है। यानी कि मान लो अगर टाटा स्टील करंट लेवल से पांच परसेंट फॉल करेगा तो टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट भी पांच परसेंट फॉल करेगा, ठीक है। क्यों सर ऐसा क्यों? तो कि प्राइस बैलेंस होनी चाहिए, ठीक है। जो स्वैप रेशियो है, ठीक है, जो वैल्यूएशन बाजार में निकल के आती है वो बैलेंस होना चाहिए, ठीक है, यानी कि मान लो अगर आपके पास यहाँ पे देखो, मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि ये जो टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट्स है, ठीक है, इसका अगर प्राइस कैलकुलेट करने जाए तो साढ़े छह हजार की प्राइस टोटल हो जाती है और टाटा स्टील के सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड की प्राइस हो जाती है अप्रोक्सीमेटली, अगर करंट प्राइस कंसीडर करने जाए तो। ठीक है, बातें समझ में आई? तो ये एक प्रॉपर एक स्वैप रेशियो है। अभी ध्यान से सुनना और क्या हो सकता है। तो सर ये क्या पॉजिटिव है, मुझे क्या एंट्री करनी चाहिए? और मान लो मैंने सर ये सभी सब्सिडरी से मैंने यस्टरडे एंट्री कर ली थी, किसी लप्पू जानी के वीडियो को देख के मैंने एंट्री कर ली थी, तो क्या मुझे पैनिक करना चाहिए? तो कि अभी पैनिक मत करना। अगर मान लो आपने कर ली है एंट्री तो पैनिक मत करना, ठीक है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा जरूर कि अगर पुल बैक्स आते हैं तो ये जो भी सब्सिडरी से उसमें से एग्जिट करने का सोचना, ठीक है, सब्सिडरीज में से एग्जिट करने का सोचना। क्यों सर? क्योंकि ये जो मर्जर आपको दिखाई दे रहा है, यहां पे मर्जर पेरेंट कंपनी के लिए सबसे ज्यादा पॉजिटिव आप कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। सर सब्सिडरीज के लिए यहाँ पे नेगेटिव क्यों कंसीडर किया जा सकता है? तो फिर देखो उसका बहुत बड़ा रीजन है, I am sure आप सभी को पता। देखो मैं कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स बताऊंगा, मैं डिटेल में जाने वाला हूं, ठीक है। अगर आप ऊपर ऊपर से सुनना चाहते हैं तो मैं आपको सिर्फ वन शॉट में आंसर बता देता हूं कि टाटा स्टील को सबसे ज्यादा फोकस करो, इसमें ज्यादा पैनिक नहीं होगा, आप सेफ रहोगे। अगर ये सभी कंपनीज में बाय किया है तो भाई अभी प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी बहुत और हो सकती है, दो चार परसेंट की और प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे होती हुई जरूर दिखाई दे सकती है, ठीक है। अगर पुल बैक आते हैं तो मैं सिंपल सजेशन करूंगा यहाँ पे एग्जिट कर लेना बेटर है। ओके, ये बातें क्लियर हो गई। तो ये चीज आपको कंफर्म करनी है। अब अगर किसी को डिटेल में जाना है तो यहां से वीडियो कंटिन्यू कर सकते हैं या तो फिर आप यहां पे एग्जिट कर सकते हैं, ठीक है। हमारी टेलीग्राम ज्वाइन करके उसके बाद आप यहां पे एग्जिट कर सकते हैं। अब थोड़ी और डिटेल में जाते हैं कि सर आपको क्यों लग रहा है यहाँ पे और क्या हो सकता है, ये स्टॉक्स फॉल क्यों कर सकते हैं। डेफिनेटली क्वेश्चन तो आएगा ना सर, सब्सिडरीज जो कंपनी है वो फॉल क्यों कर सकती है। तो देखो एक बात समझो, मान लो यहां पे TINPLATE है, ठीक है, आपके पास ये बहुत सारे बड़े प्लेयर्स के पास भी ये कंपनीज होगी, ठीक है, एफ आई हो गया, डी आई हो गया, या फिर कोई दूसरी कंपनीज हो गई, प्राइवेट प्लेयर्स हो गए, इनके पास भी ये सभी कंपनीज होगी, ठीक है। तो पॉइंट क्या हो जा रहा है कि हमेशा ये जो सभी कंपनीज होती है ना, जो, जो इन्वेस्टर्स होते हैं ना इतने बड़े बड़े, ठीक है, वो फ्यूचर ग्रोथ देखते हैं, ओके। और अगर ये स्वैप रेशियो नक्की हो जाता है तो इसका ग्रोथ है ना वो डिपेंड हो जाता है टाटा स्टील पे, यानी कि कोई लोग मैनिपुलेट नहीं कर सकते स्टॉक को। मान लो टाटा स्टील को यहां से चार गुना लेके जाना है तो वो मैनिपुलेट नहीं कर सकते क्योंकि स्वैप रेशियो फिक्स हो चुका है, ठीक है। अगर उसको लेके जाना है टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट्स को या tata metaliks को, तो टाटा स्टील को भी लेके जाना पड़ेगा, ठीक है ना। देखो मैं बड़े प्लेयर्स कैसे वर्क करते हैं वो समझा रहा हूं, समझ में आता है तो ही ट्राई करना, वरना पूरा अवॉइड कर देना, ठीक है। मैं हमेशा बड़े प्लेयर्स को फोकस करता हूं और मार्केट ऐसे चलते हैं। अब पूछो सर क्या आपकी थियोरीज जो भी आप बोल रहे हैं अभी वो पॉजिटिव है, क्या वो सही हुई है? तो मैं बोलूंगा हंड्रेड एंड टेन परसेंट। जैसे कि मैंने आपको बोला था एच डी एफ सी का जो मर्जर होगा वो अवॉइड कर लेना, क्रैश होगा, ठीक है। आप देखोगे तो यहाँ पे ऊपर की लेवल से बहुत बड़ी प्रॉफिट बुकिंग और बाद में बहुत बड़ा क्रैश। 1700 का स्टॉक यहाँ पे 1300 पे आता हुआ दिखाई दिया। और मैं नहीं चाहता टॉप पे कोई भी लोग फंस जाए यहाँ पे, ठीक है ना। Tata steel long products, tata metaliks, tin plates, TRF जैसे स्टॉक के अंदर टॉप से फंस जाए। और वैसे भी आप देखोगे पांच पांच परसेंट फॉल किए हैं। कोई आपको बोलेगा कि यहाँ पे ग्लोबल मार्केट की वजह से फॉल किया है, ठीक है ना, लेकिन मेन क्या हो जाता है कि भाई यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग है और ये प्रॉफिट बुकिंग और चल सकती है मेरे हिसाब से। तो जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स है, या तो ये न्यूज सुन के यहाँ पे एंट्री की है तो मैं आपको बोलूंगा पुल बैक में एग्जिट कर लेना, ठीक है। अगर एंट्री करनी है तो टाटा स्टील थोड़ा बेटर हो जाता है अगर करनी है तो, ठीक है। ये बातें समझ में। बाकी हमेशा एक बात गांठ बांध लेना, जो एसएमएफ बोल रहा है वो कोई नहीं बताएगा, गांठ बांध लेना कि जितने भी मर्जर अनाउंस हुए हैं, ध्यान से सुनना, जितने भी मर्जर अनाउंस हुए जो कंपनी एग्जिस्टिंग शेयर मार्केट में है, वो दो कंपनी अगर मर्ज होती है तो उसमें सबसे ज्यादा लॉस होता है वो पब्लिक शेयर होल्डर का होता है, ठीक है। मानो या ना मानो आप पे डिपेंड है, लेकिन होता है। एचडीएफसी का एग्जाम्पल हो जाता है, फिर यहाँ पे आप टाटा स्टील का भी एग्जाम्पल ले लेना, ठीक है। इतने जितने भी सब्सिडरीज है, एक महीने, दो महीने, तीन महीने के अंदर मैं देखूंगा यहाँ पे कितने रिटर्न मिलते हैं, ठीक है। तो मैं रिटेल निवेशक को कभी फंसाने की कोशिश नहीं करता, मैं हमेशा बोलता हूं भाई अगर यहाँ पे कुछ मर्जर की न्यूज है प्रॉफिट बुक कर लो, ठीक है। और फॉल क्यों करते हैं, देखो ध्यान से सुनना, फॉल क्यों करते हैं ये सभी स्टॉक्स, तो बड़े प्लेयर्स होते हैं, जैसे कि बोला मैनिपुलेट नहीं कर पाते, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा फर्स्ट पॉइंट है जिसकी वजह से वो लोग यहाँ पे स्लो एंड स्टेडीली एग्जिट करने की कोशिश करेंगे। सेकंड पॉइंट हो जाता है, ठीक है। अब एक बात ध्यान में रखो, ठीक है, जो बोला वो ध्यान से सुनना। सेकंड पॉइंट जो हो जाता है वो सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है यहाँ पे। अब मान लो कोई कंपनी मर्ज होती है, ठीक है, जैसे कि मान लो एचडीएफसी के अंदर एचडीएफसी बैंक हो जाती है, टाटा स्टील के अंदर ये तीन छोटी छोटी कंपनीज मर्ज हो जाती है, ठीक है। तो आपको क्या होगा, इनके शेयर्स टाटा स्टील को आपको मिलेंगे ना, ठीक है। मान लो आपके पास यहाँ पे TINPLATE है तो उसकी जगह पे आपको टाटा स्टील के शेयर्स मिलेंगे, यानी कि एक्स्ट्रा शेयर्स अलोकेट किए जाएंगे आप लोगों को, ठीक है। जिनके पास भी ये सभी स्टॉक्स होंगे उनको एक्स्ट्रा शेयर्स प्रोवाइड किए जाएंगे। तो उससे क्या होगा, तो उससे ये हो जाएगा कि इक्विटी का डाइल्यूशन होता हुआ आपको दिखाई दे सकता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो टाटा स्टील का यहाँ पे 2.2% का इक्विटी डाइल्यूशन आपको होता हुआ दिखाई दे सकता है। फ्यूचर ग्रोथ अभी रखो साइड पे, ठीक है, अभी इक्विटी डाइल्यूशन होता हुआ दिखाई दे सकता है। तो जब भी इक्विटी डाइल्यूशन होता है, ठीक है, जैसे कि आप सभी को पता है वोडाफोन आइडिया में भी ऐसे ही हुआ था। फिर दूसरी जो यहाँ पे कंपनीज है, जितने भी इन लोगों ने किया है, जितने भी कंपनीज के इक्विटी डाइल्यूशन हुए सभी स्टॉक्स क्रैश होते हुए दिखाई दिए हैं। तो इक्विटी डाइल्यूशन एक नेगेटिव पॉइंट है जिसकी वजह से ये स्टॉक्स और क्रैश होते हुए या फॉल करते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं। बातें समझ में? तो ये बड़े नेगेटिव रीजन है दो, जिसकी वजह से बड़े प्लेयर्स मुझे नहीं लग रहा कि इंटरेस्टेड होंगे, ठीक है। कोई भी मर्जर में बड़े प्लेयर इंटरेस्टेड होते ही नहीं है, गांठ बांध लेना, ठीक है। भले आपको गैप अप ओपन होते हुए दिखाई दे, भले एक दो दिन ऊपर जाए, बाद में क्रैश करते हैं।
बातें समझ हुए? ठीक है, तो ये पॉइंट आप जरूर फोकस रख सकते हैं। क्लियर? और वैसे भी अगर आप देखोगे तो ब्रोकरेजेस हाउस ने टाटा स्टील की रेटिंग घटा के एक सौ दस रुपए पर शेयर कर दी है और अभी कहां पे तो के एक सौ चार के आसपास। क्लियर? अब फाइनल वर्डिक्ट पे आ जाते हैं कि सर तो फिर क्या यहाँ पे ये सभी स्टॉक्स क्रैश होंगे, टाटा स्टील में से मुझे निकल जाना चाहिए? तो देखो यहाँ पे ध्यान से, टाटा स्टील यहाँ पे अगर आप देखोगे तो फ्यूचर ग्रोथ इसका बहुत पॉजिटिव हो सकता है। ये मर्जर एफ वाई ट्वेंटी फोर तक हो सकता है और उसके बाद इनका जो ग्रोथ होगा बहुत शार्पली इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे सकता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये लोग करीब साढ़े सात से आठ बिलियन की एनुअल सेविंग्स करते हुए दिखाई दे सकते हैं। ठीक है, अगर सेविंग्स होती है डेफिनेटली, क्योंकि फंड्स इन्फ्यूज किए जाते हैं ना, बहुत सारी सब्सिडरीज होती है, फंड्स इन्फ्यूज किए जाते हैं, अगर यहाँ पे सेविंग्स होती है तो डेफिनेटली टाटा स्टील का स्टॉक्स ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकते हैं। कैपिटल एडिक्वेट हो जाएगा कंपनी के पास, वैसे भी वो यूज करके यहाँ पे डेट भी रिड्यूस करते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं। तो काफी पर्याप्त पे लिक्विडिटी अगर हो जाती है तो टाटा स्टील और ऊपर जा सकता है, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए एक महीने के लिए, छह महीने के लिए स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। ठीक है, अब आखिरी वर्डिक्ट पे आ जाता है तो फिर सर क्या करना चाहिए मुझे समझा दो। आपके लिए तो शायद ये मर्जर नेगेटिव लग रहा है, ठीक है, और वैसे भी ये स्टॉक क्रैश होते हुए भी दिखाई दी है, लेकिन फाइनल वर्डिक्ट क्या है, क्या एंट्री करनी चाहिए ये सभी स्टॉक में, ठीक है, क्या मुझे होल्ड करना चाहिए? तो देखो ध्यान से बोलूंगा, अब ये मर्जर तो कंप्लीट हुआ नहीं है, ठीक है, सिर्फ यहाँ पे प्रपोज किया जाए है, सेबी का अप्रूवल बाकी है, लेकिन मान लो सेबी का अप्रूवल आए या ना आए, ठीक है, आए या ना आए, आपको अगर ये स्टॉक और नीचे मिलते हैं, जो मैं आपको लेवल्स बोलूंगा वो फोकस करना, अगर वो और नीचे मिलते हैं आप इंटरेस्टेड है ट्राई कर सकते हैं या एवरेज कर सकते हैं। ठीक है, क्यों सर आपको क्यों लग रहा है कि नीचे के लेवल पे आप एवरेज करना पॉसिबल पॉजिटिव रहेगा? तो क्या देखो एक बात समझो, टाटा स्टील तो मुझे नहीं लग रहा ज्यादा फॉल करता हुआ दिखाई दे सकता है, लेकिन अगर ये न्यूज को देख के ये सभी स्टॉक्स फॉल करेंगे तो स्वैप रेशियो तो पॉजिटिव रहेगा ना, स्वैप रेशियो पॉजिटिव रहेगा ना, उसको भी एक रेशियो परसेंटेज भी तो मिलना चाहिए, तो स्वैप रेशियो पॉजिटिव रह सकते हैं, उसकी वजह से नीचे के लेवल पर अगर आप एंट्री करते हैं तो आपको बेनिफिट मिल सकता है। तो जो लोग ऊपर के लेवल से आपको बोल रहे हैं एंट्री करने का टाटा स्टील के सब कंपनीज के अंदर, मैं आपको बोलूंगा भाई नीचे के लेवल पर एंट्री करो, ठीक है ना। देखो पॉजिटिव है, लेकिन नीचे के लेवल पर अगर आप ऐड या एवरेज करोगे तो शायद आपको स्वैप रेशियो होने के बाद प्रॉफिट ज्यादा मिलेगा। बात समझ में, ठीक है। तो अगर आपको नहीं समझ में वीडियो रिवाइंड करें, I am sure समझ जाएंगे। शॉर्ट एंड स्वीट में स्वैप रेशियो नेगेटिव है, सब्सिडरीज के लिए नेगेटिव है, लेकिन कब? ऊपर के लेवल से, नीचे के लेवल से सभी के सभी पॉजिटिव है, ठीक है। मेरे लिए अगर आपको एंट्री करनी है तो मैं आपको टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट्स में बोलूंगा ज्यादा, फिर यहां पे tata metaliks and tin plates, आप तीन स्टॉक ज्यादा फोकस कर सकते हैं। क्लियर? tata metaliks अगर आपको ऐड करना है, यहां पे मैं बता देता हूं, अगर आपको ऐड करना है, ठीक है, तो 680 670 पे अगर ये मिलता है, कुछ टाइम पे फॉल करने के बाद अगर ये मिलता है, एंट्री पॉसिबल है, ठीक है, for the mid term, for the long term, not short term, for mid term, ठीक है। यहां पे देखो ये जो 650 से 700 की रेंज है ना, ये बहुत पॉजिटिव रेंज है। यहाँ पे आपको मुझे नहीं लगता ज़्यादा फॉल आता हुआ दिखाई दे सकता है और tata steel swap ratio के हिसाब से ज़्यादा मुझे नहीं लग रहा फॉल भी करेगा, ठीक है। और वैसे भी इसका फॉल मैक्सिमम हो चुका है 90 आसपास, ठीक है, इससे ज़्यादा फॉल के चांसेस कम हो जाते हैं। तो चांसेस है कि आपको tata metaliks के अंदर नीचे के लेवल पे सपोर्ट एंड एवरेज आप आसानी से कर सकते हैं। बातें समझ में, यहाँ पे वैसे भी सपोर्ट है। तो ऑल इन ऑल अगर नीचे के लेवल पे मिलता है tata metaliks एवरेज किया जा सकता है। वैसे ही टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट्स अगर इसको देखने जाए यहाँ पे, तो ये स्टॉक भी आप यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली 560 टू 600 के बीच में कहीं पे एवरेज करते हुए दिखाई दे सकते हैं, ठीक है। 600 पे अगर मिलता है आप ऐड या एवरेज कर सकते हैं, ठीक है। आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि वैसे भी ये स्टॉक यहाँ पे अगर इससे नीचे जाएगा तो आपको यहाँ पे 7-8% की और गिरावट दिखाई दे सकती है और स्वैप रेशियो के हिसाब से आपको यहाँ पे कम से कम 20% का प्रॉफिट मिलता हुआ जरूर जा सकता है, ठीक है। तो ऑल इन ऑल यहाँ पे ये पर्टिकुलर जो स्टॉक आपको दिखाई दे रहा है टाटा स्टील लॉन्ग प्रोडक्ट्स, ठीक है, वो भी नीचे के लेवल से एवरेज या ऐड कर सकते हैं या फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। ऊपर के लेवल पे थोड़ा वेट कर लीजिएगा, मान लो मंडे पुल बैक आ जाता है, कोई भी ये छोटे मोटे स्टॉक के अंदर पागलों की तरह एंट्री मत करना, ठीक है, रिस्क हो जाता है, रिस्क बढ़ जाती है और वैसे भी ग्लोबल मार्केट में रिसेशन की बातें चलती हुई दिखाई दी है, ठीक है। तो छोटे मोटे पुल बैक्स आएंगे, ठीक है, छोटे मोटे पुल बैक्स आएंगे, लेकिन थोड़ा वेट कर लेना। क्लियर। TINPLATE, TINPLATE थोड़ा ज्यादा पॉजिटिव लग रहा है। टीन प्लेट 300 से 280 के बीच में ये स्टॉक को फोकस किया जा सकता है। अगर मुझसे पूछे तो यहाँ पे 290 का सपोर्ट ले लेना, ठीक है, यहां से स्टॉक में बड़ी मोमेंटम आ सकती है, 380 तक जा सकता है, लेकिन नीचे के लेवल पे ऐड करोगे तो आपको ज्यादा बेनिफिट मिलेगा, ठीक है ना। आपको स्वैप रेशियो के हिसाब से प्रॉफिट भी ज्यादा मिलेगा, बेनिफिट भी ज्यादा मिलेगा, ठीक है। बातें क्लियर हुई? तो होप मेंबर्स आपको यहाँ पे ये पूरा मर्जर समझ में होगा। I am sure मैंने आपको प्रॉपर डिटेल्स बताई है, फ्यूचर ग्रोथ और इक्विटी डाइल्यूशन, ये सभी चीजें बताने की पूरी कोशिश की है, ठीक है। और फिर कोई क्वेरी रह जाती है कमेंट कर दीजिएगा, और टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़ेगा, सर्च करना है my stock market funda Telegram channel के अंदर। और अगर यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना। आज भी कुछ वीडियोस आ चुके होंगे, नहीं देखा एक बार जाके जरूर दिखेगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।